नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है निरंकारी संप्रदाय और ये निरंकारी संप्रदाय क्यों अलग है सिख समुदाय से। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे निरंकारियों के बारे में सब कुछ पूरे डिटेल में। तो चलिए शुरू करते हैं। बीते वक्त में अगर देखें तो निरंकारी एक आंदोलन रहा है जिसे बाबा बूटा सिंह ने 19वीं सदी की शुरुआत में किया था। इन्हें निरंकारियों का पहला गुरु कहा जाता है। दूसरे धर्म के मुकाबले अगर देखा जाए तो निरंकारी संप्रदाय कुछ अलग है और इस संप्रदाय के जो नियम तय किए गए हैं, इससे जुड़े जो कानून हैं, वो बाकी के सारे धर्मों से एकदम अलग है। निरंकारी संप्रदाय में मान्यता जीवित गुरुओं को दी जाती है। खास ये है कि इन्हें अपने बनाए नियम, इसके अलावा जो इनके कानून हैं उनको न माना जाए या फिर उनको बदलने की कोशिश की जाए तो इनको कतई पसंद नहीं आता। मुख्य धारा के सिख के तौर पर निरंकारी को नहीं माना जाता है। वैसे निरंकारी संप्रदाय को ही पहले लोग सिख धर्म का भाग मान लेते थे, लेकिन फिर बाद में इन निरंकारियों ने खुद को अलग कर लिया। निरंकारियों के बारे में कहा जाता है कि इनके लिए अपने मौजूदा गुरु की बातों को मानना ही उनके लिए बहुत बड़ा धर्म होता है। इस संप्रदाय के अनुयायी इस कोशिश में, इस संप्रदाय के जितने भी अनुयायी होते हैं वो ये कोशिश करते रहते हैं कि उनसे उनके गुरु कभी भी नाराज़ ना हो। निरंकारी धर्म में कुछ लोग तो इस तरह के होते हैं जो अपनी पूरी ज़िंदगी गुरु के लिए, उनकी सेवा के लिए गुजार देते हैं, समर्पित कर देते हैं। खुद अपने कई स्कूल भी निरंकारी चला रहे हैं और ऐसा करने के पीछे उनकी जो मंशा होती है वो बस इतनी सी होती है कि बच्चों को समाज में फैली कुरीतियों से दूर रखा जाए। निरंकारी लोगों का ज़िंदगी, इनकी जो ज़िंदगी होती है वो बहुत सादगी भरी होती है। सादा जीवन उच्च विचार पर ये ये विश्वास रखते हैं। इन्हें दुनिया के दिखावे से या फिर झूठी शान से कोई भी मतलब नहीं होता। सच्चाई और धर्म के रास्ते पर ये लोग चलते हैं। इनका खान पान, रहन सहन एकदम अलग होता है और सादा भोजन ही ये लोग करते हैं। ये लोग मानते हैं कि सादा जीवन उच्च विचार के साथ जिंदगी जीनी चाहिए। इन निरंकारियों के भोजन से जुड़ी जो एक इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि ये लोग अपने भोजन में घी बहुत खाते हैं। तो निरंकारियों से जुड़ी ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारे साथ बने रहिए।
आप देख रहे हैं Nedrick News, साहस सच कहने का।